हालो स्टुडिंस तो यह हमारा चप्टर का लास्ट टॉपिक है और इसमें हम पढ़ेंगे प्लार्ट लाइफ साइकल्स और अल्टरनेशन और जनरेशन हम जानेंगे किस तरह से जो जनरेशन है उनका अल्टरनेशन होता है अब तक आपने गयमिटोफिटिक और काता है और उसी को हम क्या रहे है अल्टरनेशन और जनरेशन देखें इन प्लांट्स बोथ हेपलोईड और डिपलोईड सेल्स कें डिवाइट बाई माइटोसस प्लांट में हम बात करते हैं तो चाहें हेपलोईड सेल्स होंगी चाहें डिपलोईड सेल्स होंगी दोनों मा यार रखेंगे कि प्लांक में है प्लॉऑइड और डिप्लोईड दोनों सेल में माइटोसस हो सकती है Meiृण बॉडव सेल में ही मिय lithium बॉड़ी में ढौन नथे की कि हैपलोईड फैरल है मइटोसस करती है subscribe diploid cells जो हैं, वो mitosis और meiosis दोनों method से divide कर सकती हैं, देखिए, तो this ability leads to the formation of different plant bodies, haploid and diploid, क्योंकि plant में haploid और diploid cells जो हैं, वो mitosis से divide कर सकती हैं, mitosis से जब haploid cell divide करेगी, तो उसका number जो हैं, वो बढ़ता रहेगा, उसकी तरह से diploid cell जो हैं, जब divide करेगी, तो उनका number भी जो हैं, वो बढ़ता रहेगा, इस तरह से क्या होगा, अलग-अलग bodies बन जाएंगी, जो कि या तो haploid होंगी, या तो diploid होंगी, तो this ability to lead to the formation of different plant bodies, haploid and diploid, समझ के न, क्योंकि दोरो haploid और diploid cells रहें, mitosis perform कर सकती हैं, तो haploid और diploid bodies हमको देखने को मिलती हैं, the haploid plant body produces gametes by mitosis, या दखीगा, बहुत important point है बेटा, haploid जो plant body होगी, gametes, किस method के थ्रू बनाएगी, mitosis के थ्रू, ऐसा क्यों होगा, क्योंकि हमने पड़ा था, कि meiosis सिर्फ diploid cell में होता है, क्यों, क्योंकि meiosis एक reductional division है, जिसमें chromosome number जो है, वो half हो जाता है, चीक, अगर किसी के पास, जैसे deployed organism है, तो उसके पास 2 set of chromosomes होंगे, चीक, अब 2 set of chromosome होंगे, तो आगे वो एक-एक set जो है, वो अपनी daughter cells में दे दे देगा, मतलब हाप set of chromosomes हमको उसकी daughter cells में देखने को मिलता है, चीक, जैसे इस पे parent cell में 20 हैं, chromosome, deployed number of chromosome 20 है, तो daughter cell में कितना नहीगा, 10, 10 और 10 each, मतलब, reductional हो गया, अब अगर मैं haploid plant body की बात करती हूँ, जिसके पास की already 10 chromosomes हैं, तो क्या, haploid का और आदा होगा, जिस पे एक ही set है chromosome का, अब एक set का क्या आदा आदा हो पाएगा, चीक, तो इसमें क्या होता है, same chromosome number रहता है, haploid plant body में क्या होगा, daughter cells में भी same ही chromosome number रहेगा, चीक, तो haploid plant body produces gametes by mitosis, this plant body represents a gametophyte, समझ गए आप, तो haploid plant body जो gametes produce करती है, mitosis से, उसको हम क्या कहते हैं, gametophyte कहते हैं, तो gametophyte एक haploid plant body होती है, gametophyte एक haploid plant body होती है, जो की gametes produce करती है, mitosis से, following fertilization, the zygote also divides by mitosis to produce a diploid sporophytic plant body, तो देखे, gametes की formation के बाद उनमें fusion होता है, मतला fertilization होती है, fertilization के बाद क्या बनता है, zygote बनता है, अब मुझे बताए, zygote haploid होता है या diploid होता है, zygote जो है, वो diploid होता है, कैसा होता है, diploid, लेकिन zygote में क्या होगा, mitosis हो सकती है, या meiosis भी हो सकती है, त्यान से सुनना मेरी बाद को, zygote एक diploid cell है plant का, जिसमें animal में भी zygote बनता है, लेकिन हम यहाँ पे plant kingdom की बाद कर रहे हैं, इसलिए main focus जो है, वो plants पे लखेंगे, zygote जो है मेटा कैसा है, diploid है, उसमें mitosis भी हो सकती है, उसमें meiosis भी हो सकती है, तो जिस केस में sporophyte बनना है, ठीक है, multi cellular sporophyte होता है, जिस केस में sporophyte बनना है बचे, बताइए मुझे, zygote में meiosis होगी, या mitosis होगी, क्या होगी, mitosis, तो देखे, fertilization के बाद, मा क्या हो सकता है, zygote divide करेगा mitosis से, और क्या form करेगा, deployed sporophytic plant body, मतलब zygote में अगर two set of chromosomes हैं, तो sporophytic body जो होगी, उसमें भी क्या होगी, two sets of chromosomes ही होगी, मतलब 20 chromosomes zygote में हैं, तो sporophytic body में भी क्या होगी, 20 ही cells होगी, sporophytic plant body की हर एक cell में 20 ही chromosomes होगी, यह जो sporophytic plant body है, इसमें sporocytes होते हैं, sporocytes मतलब spor forming cells, क्योंकि यह deployed है, तो इसमें meiosis होगा, spor form करने के लिए sporophytic plant body में meiosis होता है, तो देखें, haploid spores are produced by this plant body by meiosis, तो spores कौन produce करता है, sporophytic plant body जो है, वो spores produce करती है, किस method के तुरू, meiosis के तुरू, कौन सा cell division होता है, meiosis है, और haploid spores बनते हैं, चली, अब यह haploid spores जो होते हैं, यह further mitotically divide करते हैं, to form a haploid plant body once again, मतलब spores germinate करेंगे, mitosis show करेंगे, और क्या बनाएंगे, haploid plant body बनाएंगे, फिर से, sports क्या करेंगे, mitosis show करेंगे, अपना number बनाएंगे, और further mitotically ही grow करके, haploid plant body बनाएंगे, मतलब, कौसी haploid plant body, gametophyte, thus during the life cycle of any sexually reproducing plant, there is an alternation of generation between gametes producing haploid gametophyte, and spores producing diploid sporophyte, इसलिए जो भी हम sexually reproducing plant जो हैं, वो देखते हैं, तो उनमें हमको एक alternation of generation दिखता है, किसके बीश में alternation of generation होगा, between gamete, gamete क्या produce करेंगे, haploid gametophyte, है ना, और spores, जो produce करते हैं, diploid sporophyte, दो gametophyte कैसा होता है, haploid, sporophyte कैसा होता है, diploid, is it clear to you, समझ गें आप, ठीक है, चलिए, अब, however, different plant groups, as well as individual, representing them, deeper in the following patterns, लेकिन जो plan groups in sporophytic, gametophytic phase को represent करेंगे, वो अलग-अलग pattern show करेंगे, सबसे पहले चलिए ये देखिए, यहाँ पे घान से देखिएगा, life cycle सिर्फ क्या लिखिए है, haplontic लिखिए है, क्या आपको यहाँ पे sporophyte नजर आ रहा है, हाँ या ना में अंसर करेंगा, क्या आपको यहाँ पे sporophyte नजर आ रहा है, नो मैम, यहाँ कहीं भी sporophyte नहीं लिखा है, haplontic है में लिखिए, जो main phase आ रहा है life cycle का, वो कैसा आ रहा है, haplontic आ रहा है, चलिए धान से देखते हैं, यह ग्यामिटोफाइट बना, ग्यामिटोफाइट हमने पढ़ा है कैसा होता है, haploid होता है, ग्यामिटोफाइट में ग्यामिटोफाइट में ग्यामिटोफाइटोफाइट में ग्यामिटोफाइटोफाइट में ग्यामिटोफाइटोफाइटोफाइटोफाइटोफाइटोफाइटोफाइटोफाइटोफाइटोफाइटोफाइटोफाइटोफाइटोफाइटोफा जाइगोट बना अब यहां पे कोई sporophyte नहीं बनता है तो यहां पे zygote में ही meiosis हो जाती है तो हम बोल सकते हैं कि sporophyte is represented by a single cell zygote ठीक है तो sporophyte कौन रिप्रेजन कर रहा है बेटा एक single cell zygote क्या दखीगा किसी भी living का जो first cell होता है life का the first cell of life is zygote जो की diploid होगा जिसमें दो set of chromosome होंगे क्यों होंगे क्योंकि एक set जो है वो male से आएगा दूसरा set जो है वो female से आएगा अब यहां पे zygotic meiosis हो जाएगी और sports बनेंगे अब यह diploid है आप जानते हैं meiosis reductional division है sports केसे होंगे haploid sports जो है वो germinate करके क्या बनाएंगे gametophyte mitotically divide करेंगे gametophyte form करेंगे germination के बाद जो की haploid होगा sports haploid है gametophyte भी haploid होगा gametophyte में gametes बनेंगे वो भी haploid होगी gametogenesis क्या होगया gamet formation तो mainly जो यहां पर पूरा जो life cycle चल रहा है उसमें main phase जो क्या रहा है वो haplontic phase आ रहा है इसको हम बोलते है haplontic life cycle जिसमें zygote जो है वही sporophytic body को represent करता है single cell होता है exactly पूरा जो sporophyte form होना होता है वो as such कोई भी sporophyte जो है वो form नहीं होता है is it clear this is haplontic life cycle जिसमें zygotic meiosis हो रहा है बिटा कौल सा meiosis हो रहा है zygotic meiosis हो रहा है यही life cycle form करता है वो follow करता है तो most of the algae जो है वो इसी life cycle को follow कर रहे होते हैं चलिए अब आप करते हैं haplontic life cycle की तो अभी अभी हमने पढ़ा sporophytic generation is represented only by the one cell zygote क्या हमने अभी पढ़ा यह नहीं पढ़ा बलकुल पढ़ा है न कि sporophytic generation जो है वो single cell zygote form कर रहा होगा there are no free living sporophytes क्या आपने कोई भी sporophyte देखा जो free living हो नहीं देखा meosis in zygote results in the formation of haploid spores तो meosis किसमें हुई haplontic life cycle में आपको zygotic meosis देखने को मिलती है और zygote में meosis की बाद क्या form हुए विचा लोग spores form होते हैं the haploid spores divide mitotically inform the gametophyte तो haploid spores जो है mitotically divide करेंगे क्या बनाएंगे gametophyte gametophyte में क्या बनेगा gametogenesis होगी मतलब gametes बनेगे gametes बनने के बाद क्या होगा उनका fusion होगा मतलब fertilization सिंगामी होगी उसके बाद क्या बनेगा zygote zygote में फिर क्या होगी meosus meosus से फिर क्या बनेगा gametophyte तो इस तरह से यह generation जो है यह चलती रहेगी zygote आएगा फिर gametophyte बनेगा फिर zygote आएगा फिर gametophyte बनेगा zygote haploid होगा या diploid haploid होगा sports कैसे होंगे haploid होंगे gametophyte कैसा होगा जल्दी से बताएगे haploid होगा haplonic life cycle में sports जो है वो haploid होते हैं यह point खास तौर पर याद रखिएगा फिर आता है dominant photosynthetic phase in such plant is the free living gametophyte याद रखिएगे algae का dominant phase photosynthetic phase क्या होता है free living gametophyte हमने पढ़ा sporophyte इसमें ऐसच नहीं होता है तो इस तरह की life cycle को हम कहते है haplonic life cycle wallwork spirogyra और chlamidomonas इस pattern को show करते हैं याद रखिएगा chlamidomonas में सारे characters algae की तरह है लेकिन इसको plant kingdom में exactly नहीं रखा गया है अब इसको protista में रखा गया है हलांकि green algae में chlamidomonas का example भी दिया हुआ है यह चीज़ हमको बहुत confuse करती है ncrt he chlamidomonas को दो जगा रखती है green algae में भी रखती है और वहीं यह हमारे biological classification के chapter में भी mention करती है कि chlamidomonas को है वह एक ट्रुटेस्ट है कि यह single cell eukaryotic organism है ठीक है चोई यह next cycle देखते हैं हम next cycle में क्या हुआ gamitophyte तो सब में haploid होता है gamitophyte सब में कैसा होता है haploid आरे next नहीं है यह वही cycle है haplontic cycle ठीक है तो वह आप तो देखी सकते हैं again gamitophyte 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 में gamits बनेंगे gamitogenesis होगी singami zygote zygote में meiosis होगी meiosis से haploid spore बनेंगे zygote diploid होता है यह हमने बहुत अच्छे से पढ़ लिया next बात करते हैं यह हमारे बात यह हमारे पास diplontic life cycle अब ध्यान से देखिए gamitophyte जो है वह short lift है और sporophyte जो है बहुत जादा time के लिए है ठीक है अब ध्यान से देखते हैं हम कि diplontic life cycle में क्या होता है यह है gamitophyte यह है gamitophyte होगा gamitophyte में अगें क्या होगी gamitogenesis मतला male gamete और female gamete बनेंगे यह male को represent करने के लिए इस तरह से symbol होता है female को represent करने के लिए इस तरह का symbol रहता है और चलो चीक है तो यह हमारे पास होगे male and female gamete और यह हो गई gamitogenesis formation of male and female gamete is called gamitogenesis इनकी formation के बाद इनमें क्या हो जाएगी syngami मतला fertilization तो fertilization के बाद क्या बनेगा diploid zygote बन जाएगा क्या बन जाएगा diploid zygote बन जाएगा लेकिन जैसा कि haplontic life cycle में होता था जाएगोट जो है वही single cell sporophyte represent कर रहा था लेकिन इस case में zygote जो है उसमें mitosis होगी जाएगोट में क्या होगी mitosis होगी और वो multicellular sporophyte form करेगा आप बताएगे क्या mitosis में reductional division होगा नहीं इसलिए zygote जो है अगर diploid है sporophyte भी diploid ही होगा अब इस case में जो meiosis होगी वो sporophyte में होगी किसमें होगी sporophyte में होगी तो यह होगी sporic meiosis जिसमें spores बने यह देगे sporophyte में meiosis हुई है यह बने है haploid spores जो germinate होके gametophyte बना रही है तो सिर्फ क्या difference आया haplontic life cycle में जहां हमने sporophyte को नहीं देखा था वहाँ पे सर्फ और सिर्फ sporophyte फॉर्म हो गया है और sporophyte जो है वो main plant body यहां पे बन रहा है तो यह है diplontic life cycle is it clear same steps है अगर आप देखेंगे steps same है सिफ जाइगोड की बार क्या बना है sporophyte बना है और आपको यह जरूर represent करना है कि main जो है वो कौन ज्यादा dominant है तो diplontic में sporophyte ज्यादा dominant है हमारे पास ठीक है चलिए आप diplontic life cycle के बारे में बात करते हैं on the other extreme is the type wherein the diploid sporophyte is dominant photosynthetic independent phase of the plant यहां पे सबसे important point क्या आया कि diplontic life cycle में diploid sporophyte dominant होता है photosynthetic होता है independent phase of plant है मतलब अपना खाना खुद बना सकीया क्योंकि इसमें क्या हो रही है photosynthesis हो रही है जबकि अगर हम बात करते हैं gametophyte की तो it is represented by the single two few cell haploid gametophyte अब क्या क्या बेटा क्या ध्यान देना है ध्यान देना है haplontic cell में जो sporophyte था sporophyte को single cell represent कर रही थी zygote ठीक और जो photosynthetic independent body थी वो gametophyte ही था ठीक डिपलॉंटिक में उल्टा हो गया diplontic में sporophyte photosynthetic है independent phase है और gametophyte जो है वो single two few cell haploid gametophyte है ठीक है the kind of cycle is called diplontic जिसमें आपके पास diploid sporophyte बहुत dominant है और जो gametophyte phase है वो single two few cell ही है यहाद अतना है haplontic में बताईए जो आपकी sporophyte phase है वो कितनी cell है जल्दी से single cell और diplontic में sporophyte phase multi-cellular है लेकिन gametophyte phase single two few cell है चलिए एनलगा फ्यूकस देखिए spirogyra, walvox, chlamydomonas, जो है वो कौल सी cycle follow कर रहा है जल्दी से बताईए haplontic लेकिन fucus जो आपने पढ़ा था वो रिप्रेजन करता है diplontic life cycle को याद अतना है विरा इसके साथ ही जितनी भी all seed bearing plant जो ही आते हैं gymnosperms and angiosperms covered seed होता है angiosperm में gymnosperms में naked seed they follow this pattern with some variations wherein the gametophytic phase is few two multi-cells ठीक है तो क्या होता है कि algae में तो होता ही होता है fucus में हमने पढ़ लिया algae में mainly haplontic है लेकिन fucus में diplontic है और जतने भी gymnosperms हैं angiosperms हैं सारे के सारे इसी pattern को follow करते हैं जहां पे gametophytic phase जो है वो few two multi-cells होती है चलिए अब यहां देखिए यह है haplodiplontic life cycle important point देखिए haploid phase, diploid phase अपना अपना बरावर हिस्सा है धान से देखेंगे बस यहां पे हिस्सा बदला है stages वहीं है gametophyte haploid होता है gametogenesis होती है gamet का formation simulation में क्या हुआ फिर syngami हुई fusion हुआ zygote बना zygote जो है उससे क्या बनेगा mitosis के थू sporophyte बनेगा दोनों के से रहेंगे diploid sporophyte में क्या होगी meiosis meiosis में क्या बनेगी sports है haploid और germinate करके क्या बना देगा gametophyte लेकिन यहां पे देखिए अपना अपना रोल होता है sporophyte का gametophyte का एक particular time के लिए मतलब sporophyte और gametophyte जो है वह somehow आपको independent दिखेंगे not always ठीक है independent mainly teradophyte में independent रहेंगे चलिए आगे हम पढ़ते हैं haplodeplontic life cycle के बारे में steps वहीं है ठीक लेकिन थोड़ा haplodeplontic जो है उनका हिस्सा जो आपको दिखाई दे रहा है यहां पर बराबर दिखाई दे रहा है independent phases आपको दिखाई देंगे sporophyte आपको independent भी दिखाई देगा gametophyte भी आपको independent दिखाई देगा haplodeplontic life cycle में चलिए bryophytes and teradophyte interestingly exhibit an intermediate condition haplodeplontic both phases are multicellular यह main है कि दोनो phases जो है वो multicellular है यह भी नहीं है कि कौन independent है कौन independent नहीं है सबसे important बात है कि दोनो ही cells यह multicellular है चीक अब आप बताईए diplontic में multicellular कौन था sporophyte gametophyte जो था वो single to few cell था मतलब कुछ cell थी या few to थोड़ी से ज़ादा cell थी ठीक है to multicell तो फिर भी gametophyte था वो कम था और वहीं अगर हम बात करते हैं haplontic की तो उसमें sporophytic cell थी बागी सारा phases कैसे थे haplontic यहां बात कर रहे हैं तो यहां दोनों ही sporophyte और gametophyte multicellular होंगे haplotipontic life cycles में हरांकी दोनों उनकी dominant phase में deeper करेंगे चलिए dominant independent photosynthetic thaloid और erect phase is represented by a haploid gametophyte and it alternate with a short lived multicellular sporophyte totally or partially dependent on the gametophyte for its increase and nutrition all bryophytes represent this pattern आपने bryophytes पढ़ा उसमें dominant plant body होती है haploid gametophyte जोकी multicellular होगा लेकिन सब cell में एक set of chromosome ही होगा ठीक है एक-एक set होगा independent होगा gametophyte photosynthesis कर पाएगा palace like होता है erect हो सकता है haploid gametophyte यह alternate करेगा short-lived but multicellular sporophyte के साथ जो की totally और partially किस पर dependent होगा haploid gametophyte पर ही dependent होगा तो bryophytes में sporophyte dependent रहता है gametophyte पर photosynthesis कौन करता है gametophyte लेकिन दोरों कैसे है multicellular वहीं अगर हम बात करते हैं किसकी teredophytes की तो diploid sporophyte is represented by a dominant independent photosynthetic vascular plant body सबसे पहले जो vascular bundles पने थी xylem and phloem वह teredophytes में आये थे it alternates with multicellular saprophytic or autotropic independent but short-lived haploid gametophyte देखिए आया sporophyte is independent vascular plant वह सारे के सारे क्या होते है teredophytes होते है interestingly while most algal genera are haplontic हम जानते है mostly सारे algal genera कैसे है haplontic है some of them such as ectocarpus जो phyophysi में आता है polysiphonia जो red LE है rhodophysi में आता है calps again brown LE phyophysi are haplodyplontic ectocarpus polysiphonia and calps are haplodyplontic और phukus तो आपने इंचाना ही था कैसा होता है diplontic जो यह एक बार revise कर लेंगे haplontic life cycle में sporophyte है वो single cell होता है जो zygote होता है और multicellular आपको gametophyte देखने को मिलता है चीक है तो gametophyte जो है वहाँ पे main रहता है haplontic life cycle आती है चीक है और वहाँ हमको zygotic meiosis देखने को मिलती है mostly LE जो है haplontic life cycle शो करती है diplontic में हमको gametophyte जो है वह few cell देखने को मिलता है और sporophyte जो है वह multicellular रहता है sporophyte form होता है और sporophyte में meiosis होती है to form spores haplodipontic में भी sporophyte बनता है लेकिन sporophyte और gametophyte दोनों ही multicellular होते है bryophyte में haplodipontic life cycle होती है teridophyte में होती है उसके लाबा ectocarpus polycyphonia or calps में होती है और diplontic gymnosperm और angiosperm में होती है उसके अलावा fucus में होती है अच्छे से revise करना